रुपाली गांगुली के शोव अनुपमा ने लोगों का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ी है इन दिनों अनुपमा में मेकर्स ने फिर से एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर का एंगल जोड़ दिया है बीते दिन शो में दिखाया गया कि माया अनुच के खयालों में खोई रहती है घर पहुचने से पहले वो अनुच को समझाती है कि वो अनुपमा को बीती रात का सचना बताएं दूसरी और अनिरुद को घर बुलाने के लिए वनराज काव्या के चरित्र पर सवाल उठाता है शो में आने वाले ट्विस्ट यहीं खतम नहीं होते हैं अनुपमा में दिखाया जाएगा कि वनराज के तानों का काव्या जबरदस्त जवाब देती है वो बाव और बापुजी के सामने बताती है कि कैसे उसने अनुपमा से कहा कि वो काव्या के साथ खुश नहीं है और अपनी जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पा रहा काव्या बाव और बाप्तुजी को बताती है कि वनराज का मानना है कि वो उसे खुशी नहीं दे पा रही है इतना ही नहीं काव्या वनराज को धमकी देती है कि अब वो केवल अपने और अपने करियर के बारे में सोचेगी दूसरी तरफ दिखाया जाएगा कि माया के कहने पर अनुझ अनुपमा से सच छुपा लेगा वो उसे अपनी और माया के बीच हुए किस की बात और माया की हरकते ना बता कर उसकी जगर ये कहेगा कि छोती अनुझ ने चौकलेट खाई थी और वो बिना ब्रश किये सो गई थी यही बात तुम्हें बताने से डर रहा था कि तुम समझोगी या नहीं ये सुनकर अनुपमा चैन की सास लेती है दूसरी और माया बार बार अनुझ पर हग जताने की कोशिश करेगी जो कि अनुपमा को जरा भी पसंद नहीं आएगा इसके बात शो में दिखाया जाएगा कि कावया अपने एक्स हजबेंड अनिरुद से काम के सिलसिले में बाते करती है अनिरुद उसे वापस उसकी जिंदगी में आने को कहता है जिस पर कावया उससे कहेगी कि वो बस अपने करियर पर ध्यान देना चाहती है इस पर अनिरुद कावया को माया से दोस्ती करने को कहता है उधर दिखाया जाएगा कि अनुपमा अपने पती यानि कि अनुज से वनराज की सारी हरकते शेयर करती है वो कहती है कि वनराज ने उसके शाहाउस में रुखने का हसने का अलग ही मतलम निकाल लिया है ये सुनकर अनुज थोड़ा गुस्सा हो जाता है अनुपमा शो में एंटर्टेन्मेंट का डोज यहीं खत्म नहीं होगा शो के अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि शिवरावत्री की पूजा में माया अनुच पर फूल फेकती है और ये चीज काव्या देख लेती है काव्या माया को घसीट कर अनुपमा की कदमों में गिरा देती है और कहती है कि ये तुम्हारे पती से प्यार कर बैठी है काव्या की ये बाते सुनते ही अनुपमा का पारा चौते आस्मान पर चड़ जाता है दूसरी और वनराज भी आग में घी डालने की कोशिश करता है और कहता है कि अनुज अगर दूद का धुला है तो उसने माया की हरकतों के बारे में अनुपमा को क्यों नहीं बताया अनुपमा सीरियल के अपकमिंग एपिसोड में आपको फुल ओन हाई वोल्टेज ड्रामा देखने को मिलेगा इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेर करें टीवे मनरंचन और बॉलिवूड से जोड़ी खबरों के लिए अभी हमारे चैनल एमजी बी डिजिटल इंडिया को सब्सक्राइब करें